एक विशिष्ट परिस्थिती में आधुनिक तक्नीकी का उप्योग करके परदे पर ये अमारी भेट हो रही है कोरोना की महामारी से सारी दुनिया जूज रही है और उस बीमारी के साथ लड़ाई का एक अनिवारिया अंग है घर में बंद रहना सारे कामधाम बंद करके बैठे रहना घर में बंद रहकर जितना हो सब्सक्राइब तो हमारी संग की कई स्वाइशों को लगता होगा शाक है अभी मैदान पर लगला बंद है कार्यकरम बंद है संग शिक्षावर्ग प्रारंब हुए होते वो बंद है तो हमारा काम बंद है लेकिन हम अपने अपने घर में बंद है लॉकडाउन कहते उसमें है तो भी जीवन तो चल रहा है ऐसे संग का कार्य भी चली रहा है नित्य के कार्यकरम बंद है दूसरे कार्यकरमों ने उनकी जगह लिए है यह संग के लिए भी और हम सब की जीवन के लिए भी सकते हैं क्योंकि जीवन मनुष्य का इसकी कलपना क्या है तो सारी दुनिया मानती है और संग में हम लोग मानते कि हम स्वयम अच्छे बनें और अपने अच्छाई का उप्योग करके जग को अच्छा बनाएं दुनिया को अच्छा बनाएं स्वयम अच्छा है और दुनिया के लिए कुछ नहीं कहता उसको भी लोग अच्छा नहीं करते हैं और दुनिया के लिए गलती से कुछ अच्छा कर भी लिया लेकिन स्वयम के जीवन में अच्छाई कोई आउशन ही उसको भी दुनिया अच्छे नहीं के जीवन के या संगकारे के एक ही सिख्के के यह दो पहलू है अपनी परंपरा में ऐसा कहते हैं एकांत में आत्मसाधना और लोकांत में परोपकार यहीं जीवन का स्वरूप है यहीं संगकार्य का स्वरूप है तो अपने स्वयम से वक रोज प्रार्थना कर रहे हैं मैदान पर एकत्रहा कर नहीं कर रहे हैं अपने परिवार के साथ घर में कर रहे हैं लेकिन प्रार्थना करने का उनका समय प्रचंड प्रमाण में जो सेवा चल रही उसको सब लोग देख रहे हैं और सारा समाज हमको प्रोच्छान भी दे रहा है प्रमण में रखना चाहिए कि ऐसा नहीं मानना चाहिए कार्या करम अपना कार्या नहीं नहीं है स्वयम अच्छा बना और दुनिया को अपने प्रयास से अच्छा बनाना यह अपना कारी चीज़ारत से एक भिखू गए कि तथागत के दम्म का प्रचार करने के लिए कुछ वर्ष वहां काम करने के बाद उनको ऐसा लगा कि तथागत का एक चरित्र लखा जाये चीनी भाषा में वहां के जन्रता की लाप के लिए तो लिखकर तो तयार हो गया लेकिन उसो चापना है तो वहां उनके जो संपरक थे उन सब लोगों से वो मिले उनसे धनी कठा किया बताया तथागत का चरित्र उससे चापेंगे और सारा धनी कठा होने के बाद छापने के लिए छाप खाने में वो हस्त लिपीद देना कल देनी है तो आज रात में एक बड़ा भूचा ला गया और बहुत से देहाद बहुत से शहर तहसनास हो गए तुरंत सेवाकारे में सब लोग लग गये तो पुस्तक के लिए जो धन लाया था उसका स्वाभावी कुप्योग लोगों की राहत के लिए हो गया वो धन समाप तो हो गया इसलिए कार्य पूरा होने के बाद फिर से भिक्को ने सबको बताया कि दन तो दिया था आप लोगों ने लेकिन वह ऐसे काम में हो गया खर्च तो और एक बार धन संकलन फिर से वाइसा किया फिर जब चाप खाने में जाना था उसके पहले कि उस दिन एक बड़ी बाढ़ा गई फिर रहत कारी करना पड़ा सारा संकली धन उसमें व्याय हो गया फिर जाकर लोगों को समझाया लोग भी समझ गए तीसरी बार धन संकलन हुआ इस बार कोई आपति नहीं हस्तलीपी छापकाने में गई मुद्रित होकर किताब तयार हुई किताब का धुमदाम से प्रकाशन हुआ और उस किताब को बड़े श्रद्धा पुरुवक खरीदा और पढ़ने के लिए अपने अपने घर में जब लोगों ने उसको खोला तो पहले पन्ने पर लिखा था कि ये तथागत के चीनी भाषा में चरित्र की तीसरी आवरत्ती है यह दूम화를 फाली का एक चरित्र का सुरूप है लेकिन उस चरित्र का जो संधेश है दुणिया के दुखमुक्ति उसको आचरण में उसके पहले दो भरिखाए गया तो भी पुस्तक की आवरत्ती है ऐसे हम आज जो कर रहे है वो भी कार्यक्रम बदल के ताही कार्य कर रहे इस भावना से उसको करना तो स्वाभाविक कि वल संग के लोगों के लिए नहीं सभी के लिए कुछ बाते स्पष्ट वह जाती है मैं एक तो हम यह सेवा क्यों कर रहे हैं उसकी प्रेणा हमारी स्वार्थक नहीं है अपने अहंकार की तुरुप्ति आपनी किर्थी प्रसिद्धी के लिए यह नहीं करता है। पर हम तो अपना डंका बजारी के लिए हम यह काम नहीं कर रहे हैं। इस सेवा में हम लोगों को निरंतर लगना है, निरहंकार वृत्ति से लगना है, श्रीय दूसरों को देना है। और अभी यह जो विशिश का आपति है, उसमें जो सेवा करनी है, उसमें लोगों का प्रबोधन भी करना पड़ता है। कई बाते बतानी पड़ती है, तो बताने का परिणाम तब ही होता है, जब हम उसका पालन करते हैं। और इसलिए कोरोना की महामारी के समय में अपने स्वास्थ को सुरक्षित रखने के जो जो नियम विहित है। और हम लोगों को बताने वाले हैं, उन सबका पालन पहले अपने को करना है। वो पालन करते हुए भी करना है। घर के बाहर निकलना है। लेकिन नियम बढ़ा है कि उसके लिए अनुमती चाहिए लॉक्डवन है। तो अनुमती पूर्वक ही काम करना। फिजिकल डिस्टंस रखना है, अंतर रखना है, वो अंतर रखकर काम करना पड़ेगा। छोटी छोटी बातों में भी सहज रहकर स्वयम उसके पालन का उदारन बनकर हमको लोगों को बताना है। और हम यह कर सकते हैं। महाबारी नहीं है, उसने कहर मज़ा है, लेकिन उससे डर जाने की अवश्यत्ता नहीं है। डरने से काम नहीं होता, डरने से संकट का बल जादा बढ़ता है। अपना संतुलन कायम रखके मन में भेका लवलेश न रखते हुए, ठंडे दिमाग से पाई करने हैं। कैसे करने पड़ेंगे, क्या क्या करना पड़ेगा। इसकी योजना बनाकर हम काम करते हैं। तो वो काम येशस भी होता है, आत्म विश्वास युक्त, ऐसा अपना सुन योजित प्रयास करना है। और सातत्य पुरुवक प्रयास करना है। क्योंकि ये बीमारी नहीं है। इसमें निश्चित क्या क्या हो सकता है, इसके अनुमान लगते, जैसे इसे अनुमा आता है, वैसे ही पता चल रहा है। और इसलिए, अब ये कितना चलेगा। पता नहीं, जल्दी से जल्दी समापतों ये पूरा प्रयासम करेंगे। लेकिन जितने दिन चलेगा, उतने दिन, पीडित लोगों को रहात देने के और ये बीमारी नहीं पहले उसके प्रयास जारी रखने पड़ेंगे। तो ये अनुमा आदमी सब तरफ से कंगाल हो गया, निराश हो गया। लेकिन कुछ उसके जैब में पैसा था, कुछ दिन जीने का सामान उसके पास था, तो उसको पहले इसको खर्चा कर देते हैं और बिल्कुल ही कफल लग होकर मर जाएंगे। इसलिए वो बड़े शहर में गया, क्यों वहाँ पर जुवा खेलेंगे, जारा धन उड़ा देंगे, फिर मर जाएंगे। लेकिन उसको पता चला कि उस गाओं के पास, उस शहर के पास, एक बहुत लंबी चौड़ी जमीन थी, जिसमें मैंगनीज मिलेगा ऐसा लगता था, इसलिए दो-तीन माइनिंग कमपनीज ने, वहाँ आकर खुदा ही की, धाई-सो फिट नीचे गए, लेकिन मैंगनीज मिला नहीं निराश हो गए, इसलिए उसका लिलाव वो करने वाले थे, तो उसको लगा कि ये भी एक जुआ है, चलो जाके बोली बोलेंगे, अब इतना तो धन नहीं था, उसके जैब में इतनी बड़ी जमीन खरीजी कर सके, लेकिन वो 200 फिट की जमीन नहीं थी, 200 फिट का हो गई, अब जो मजदूर वहां काम कर रहे थे, उनको उस दिन की मजदूरी कमपणी ने दे दी थी, तो उन्होंने आके पूछा क्या करें, काम अभी बंदा करें कि पाच बज़े तक करें और बाद में छोड़े, तो उसने का आपने पैसे लिया है, तो पाच बज़े काम ऐसा सब कुछ बन गया, फिर से उसका जीवन बन गया, उसने लेख लिखा, हो मैंने पड़ा, रिडोस डाइजस्ट में आया था, कहानी अमरीका की है, लेकिन उसका शीरशक था, डिफरेंस बिट्विन दिसक्सेस और फेलिवर, इस थ्री फीट, तीन फीट के अंतर के लिए, इसलिए ऐसा सातत्य अपने प्रयासों में चलना चाहिए, उबना नहीं चाहिए, ठकना नहीं चाहिए, करते रहना चाहिए, सब के लिए करना है, इसमें कोई भेद नहीं है, जो जो इसके पीडित है, वो हमारे अपने है, भारत ने तो जिन दवायों के और निरिया कि लिए उसको हटा कर थोड़ा बहुत अपने तरफ लुक्सान लेकर भी दवाईया भीजिया है जो मांगेंगे उसको देंगे क्योंकि यह हमारा स्वभाव है कि हम मनुष्यों में भेद नहीं करते और ऐसे प्रसंगों में तो बिल्कुल नहीं करते एक है सब अपने हैं जो ज़कर जिसके अब सकता है उन सबकी सेवा जितनी करते समय है नहीं किर्ति फराने के लिए दुनिया भर में काम नहीं कर रहे इसलिए जो इस काम में लें उन सब को साथ लेकर उन सब के साथ रहकर काम करना है सामुहिक्ता से काम करना है इस प्रकार से हम सेवा करेंगे लोगों को जो बताना है वो बताएंगे लोगों से जो करवाना है करेंगे आधार उसका होगा अपनत्व की भावना स्नेह प्रेम वो अपने व्यभार में दिखन चाहिए काम अच्छा होना चाहिए सेवा का काम है उपकार तो है नहीं हम अपने लोगों का काम कर रहे हैं इसलिए उत्तम होना चाहिए प्रेम से होना चाहिए हनुमान जी के कारे के बार ऐसा वालमी की रामायन में कहा गया है देवों ने उनकी स्तुति की एक प्रसंग पर तब चार उनके विशिष्टों का उल्लेक किया दृती दृती मती और दाक्ष यहने दक्ष था सावधानी कि सावधानी आवसक है हम काम करेंगे लेकिन हम काम करते रहे इसलिए काम करते करते हम भीमार नो हो जाए इसलिए आजकल आयुष मंत्रा लेके द्वारा एक समर्थित काढ़ा है उसको हमने रोज पीना जाएए बाकी मास्क लगाना अंतर रखना यह सारी बाते हाद दोना पयम चिंता करें कि हम काम करने लाइक रहे अपनी मदद जिनको वास्तवित आवश्चकता उन तक पहुचे दूरत लोग भी रहते हैं दुनिया में वो हमारी मदद लेके चले न जाए इसलिए बहुत सावधानी पूर्वक सजगता से काम करना पड़ेगा कोई छूट न किसको आवश्चक है उन सबके पास मदद पहुचे ऐसा काम करना पड़ेगा बुद्धी ठीक रखनी पड़ेगी किसको किस बात की आवश्चकता है सामान्य सूचना है सबके लिए लेकिन कुछ विशेश आ रहीती है उसमें उस प्रकार की रात मिले ऐसा प्रयत्न करना चलना पड़ता है अनुशासन में चलते हुए भी अनुशासन इतना लचिला होना पड़ता है कि अपने सेवा के दाएरे में सेवा के लाभ लेने वालों में सब आवश्चक्ता जिनको है ऐसे लोग आ जाएं फिर दुरूष्टी की बात है हम यह सब बताएंगे यह सब करवाएंगे तो आदते भी लोगों के ठीक रहें आदते ठीक न रखने के कारण भी यह बीमारीया आती है तो ये अनुभ़ों लोग ले रहे हैं, अब उनकी मनोभुमी का तयार है तो हमने अच्छाई का प्रचार प्रसार भी लगे हाथ करते रहना चाहिए ये केवल कार्याकरम नहीं है, इसमें से हम लोगों के जीवन को सुरक्षित कर रहे हैं और लोगों के जीवन को गड़ भी रहे हैं अपने पवित्र समाज का सवरक्षण और सरवांगिन उन्नती यह हमारी प्रतिद्ञा है और इसलिए उस दुर्ष्टी को ध्यान को काम करना है और धायर यह रखना है कितने दिन कितने दिन ऐसा करके नहीं होगा जब तक पूरा नहीं होता तब तक करते रहना है सतत करना है ऐसा करते रहना और ऐसा करते रहते समय यह जैसे गुण है अनुमान जीक से वैसे विदूर नीती में एक बात बताईए दोशों को टालने के जिस पुरुष को अपना विजय चाहिए अपना प्रभाव चाहिए अपनी खुशाली चाहिए उसको छे दोशों का हनन करना पड़ता है उनको दूर करना पड़ता है वो कौन से है निद्रा तंद्रा भयक क्रोध आलस्यम दीरगस उत्रता आलस्य और दीरगस उत्रता काम की नहीं है तत्परता चाहिए जब उपस्ठी भारत का इस सारी के दोर में काम बहुत अच्छा हो रहा है इसका पहला कारण है कि तत्परता पूर्वक सारी उपाई योजनाएं यहां के शासन प्रशासन ने लागू की और उतने ही तत्परता पूर्वक समाज के एक बहुत बड़े आउंशन ने उसको अमल में लाए तो आलश से नहीं किया निर घश उत्रता नहीं दिखाई इसको ध्याण में रखना चाहिए वह तत्परता अपनी कायम रखनी चाहिए निद्रा, पंद्रा और असावधानी काम करते, करते धुन लग जाती है उसको तंद्रा कहते हैं धुन लगना अच्छा है लेकिन तंद्रा अच्छी नहीं क्योंकि उसमें व्यचार नठ्ट होता है सोच समझ के सजक रहकर एक-अक कदम डालते हुए काम करना और भया और क्रोध को टालना लोगों को भय लगता है कि हम को डालने चुपने का प्रयास करते लोगों को कुछ नियमों में बान दिया तो लोगों की ऐसी भावना होती है कि हम पर कुछ प्रतिबंदर आ रहे हैं अब संगा ने अपने और मार्च में ही तैय करके जून अखिर तक सारे कारिक्रम बन कर दिये लेकिन किसी किसों को लग भी सकता है कि सरकार हमारे कारिक्रम पर प्रतिबंद कर रहे हैं इस निमित और भढ़काने वाले लोगों की कमी नहीं है उसके कारण कुरोध पयदा होता है कुरोध के कारण अविवेक होता है फिर अतिवादी कृत्यों होते हैं हम जानते है कि इसका लाब लेने वाली ताकत है और वो प्रयासरत है जिस प्रकार इस कोरोना के बीमारी का फैलाव अपने देश में हुआ है उसमें एक कार्ण ये भी है परंतु दो बाते घहन में रखनी चाहिए जैसे इन सब का पालन सकारात्मक भाव से करना इस पर क्रोध नहीं करना इससे डर नहीं मन में रखना वैसे अगर किसी ने भयवश या क्रोध वश कुछ उल्टा सिधा कर दिया तो उस सारे समूहों को ही एक माप में लपेट कर उससे दुरी बनाना सर्वत्र दोस्त रखने वाले लोग होते हैं सामाने लोगों के मन में कुछ आ सकता है सामाने लोगों ने सबने ये खबरदारी लेनी चाहिए ये अपने देश का विशय है देश हित का विशय है इसमें हमारी भूमी का स्वायोक की ही होगी कभी भी विरोत की नहीं होगी मन में किन्तु परंतु है उसका द्वेश कुरोत को भड़काने वाले लोग है उनके खेल चल रहे हैं स्वार्थ के कारण बार्भी होंगे ऐसे कुविचार रखने के कारण बहुत सारे लोग ऐसा प्रयास करते हैं राजनीती भी बीच में आ जाती है यह जिनको करना जिनका चलता उनको चलता रहे इससे बचना यह लोग अपना कुछ बिगाड न ले इतनी सावधानी और इतना बल्न सजग जागरुत रखना लेकिन हमारे मन में इसके कारण प्रतिक्रियावस कोई खुनना होनी नहीं चाहिए भारत का 130 करोड का समाज भारत माता का पुत्र है अपना बंदु है इस बात को ध्यान में रखना चाहिए भाया और क्रोड दोनों तरब से नहीं करना चाहिए और जो जो अपने अपने समुव के समझदार लोग है नेतृत्व करने वाले लोग है उन्होंने इससे अपने समुव को बचाना चाहिए और ऐसे भाया या क्रोडवश होने वाले कुर्तियों में हम लोग नहीं है हम लो भारत के समाज को अतिशे वन दिया ऐसे दो सन्यासियों की हत्या अब उसको लेकि बाजी उगारे चलती है उसको एक बाजू रख दिया जाए पर उन्तु यह कुर्तिय होना चाहिए क्या कानून व्यवस्था को हाथ में लेना है ऐसा जब होता है तो पुलीस ने क्या करना चाहिए यह सारी बाते सोचनी की बाते हैं ऐसे संकट के घड़ी और ऐसे मन में परंतु रहते हैं रह सकते हैं अपर स्वाबाविक हैं उनके चपेट में न आके हम सारे भेग की स्वार्थकी प्रवर्तियों को अलग रखकर उनसे बचते हुए उनको उभरने न देते हुए देशित में सकारात्मक बनकर ही आगे बढ़ना चाहिए भया क्रोध यह जो दो दोश है उसको टालना चाहिए उन सन्यासियों की हत्या हुई पिट-पिट कर महला ला गया निरुपद्रवी लोग थे किसी का कोई अपरा दोना नहीं किया नहीं था धर्मका आचरन करने वाले धर्मका आचरन फैलाने वाले थे मानों पर उपकार कर करने वाले लोग थे उसका दुख्वाम सबके में अठाइस तारीक को उनको श्रद्धान जली देने के लिए हिंदू धर्मा आचारिया स्वभाने कुछ आवान भी किया है विश्व अंदू परिशद ने जो कारेकम भी दिया है उसका हम सब लोग पालन करेंगे उनकी अबस्क्ता नहीं रहेगी लेकिन जो अस्ताव्यस्तों हो गया उसको ठीक करने में समय लगेगा हमने देखा है कहीं कहीं ऐसा हुआ भी है कि थोड़े से बंदन शीतिलोने के पाद एकदम भीड़ हो गई फिर से उनको तितर वितर करना पड़ा यह अब इवेक हो सकता है सम समान्य व्यक्ति को ऐसे समय में दिशा देने वाले लोग होने पड़ते हैं अब विद्ध्याले खुलेंगे विद्ध्याले में विद्ध्याले के आसपास के परिसर में छोटी संख्या में क्लासेस लगा सकते हैं क्या क्या करके विद्ध्याले की शिक्षा शुरू भी होगी और यह डिस्टन्स मंटेन होगा बाजार वगरे शुरू होंगे लोकिन लोग इस अंतर को कायम रखने का पालन करेंगे फैक्टरी उद्योग शुरू होंगे तब भी भीड नहीं होगी अंतर रखकर अनुशासन से लोग चलेंगे इसके लिए चिंता करनी की आवज़ चकता है याने राहत पहुचाने का काम शायद कम हो सकता है परन्तु फिर से ये बिमारी न आये उतावली न हो इसके लिए समाज को दिशा देने का काम हमको करते रहना पड़ेगा ये सारे काम होने हैं तो समाज में एक सदभाव, सदाचार, सवयोग का वातावरन बनना चाहिए समाज के सारे जनमान्य लोगों को इकठा करके उनके द्वारा ये बात करवानी होगी समवाद रखना पड़ेगा अनुशासन पालन के बारे में स्वयम का उधारन और उपदेश उन लोगों को रखना पड़ेगा उसके लिए उनके साथ भी बात करनी पड़ेगी लोगों की क्षमता प्रतिकार क्षमता बड़े कई आयूरेदिक पाय है योग है व्यायाम है तरह तरह के प्राणायाम है उपाय तो अपना स्वास्ता मंत्रा ले भी बता रहा है और जगजग़ के चिकित्सक भी बता रहे है उसका नित्य नियमित आचरण करने का एक करम कुटुमबो में चलना चाहिए कुटुमबो में संसकार का वातावरन होना चाहिए शांत दिमाग से किसी भी भय याने पैनिक के चपेट में ना आते हुए जो करना है वो करता हुए ठीक से करना इस प्रकार का स्वभाव बनने के लिए कुटुम्ब में भी उस प्रकार के स्वभाव का समस्कार होना चाहिए इसके हमको प्रयास करने पढ़ेंगे और प्रयास में वही करम रहेगा हमको उदारन बनना पढ़ेगा हमको समुपदेशन करना पढ़ेगा हमको अपनी सेवा से सबको जोड़ना पड़ेगा और सबका सहयोग जुटाना पड़ेगा यह बीमारी पहली बार आई है इस प्रकार की सारे दुनिया में एक साथ शायद ही पिछले और कुछ शतकों की इतियास में विश्वा पहली बार ऐसे संकट का सामना कर रहा है तो संकट तो है और हम लड़तो रहें लेकिन यह संकट कुछ तिका भी रहा है जैसे प्रदार मंत्री नहीं कहा सरपंचों को कि यह संकट हमको स्वावलम्ब्रों की सीख दे रहा है तो कई ऐसी बाते भी आ रही क्योंकि यह संकट जाएगा जो अस्तावियस्त हो गया उसको यथावकाश हम ठिक कर लेंगे लेकिन इस संकट के अनुभव में कुछ सत्य फिर एक बार उजागर होके हमारे सामनी जो स्पष्ट कड़े हैं उनसे पाठ लेकर बोध लेकर अपने जीवन की रचना को उसके अनुसार परिवर्तित करने का एक बड़ा काम एक तरह से राष्ट्रपुनर निर्मान का जो काम चल रहा है उसका अगला चरण कि उसको परिणाम में लाना पड़ेगा अब बहुत से लोग शहरों से चले गए अपने अपने गाओं में सब के सब वापस आएंगे क्या जो गाओं में रहे जाएंगे उनको रोजगार की क्या व्यूस्ता होगी जो वापस अपने काम पर आएंगे उन सब को काम देने की योगों कि या उनके मालिकों की स्थिती होगी क्या उनके भी सारे कारोबार ठप पढे ऐसी हवस्था में इनका रोजबार गार भी कायम रहे और उस समय के अनौ में你 सब चल सके इसके लिए सबको कुछ नगा छोड़ना पड़ेगा उसके लिए मन की तहियारी करनी पड़ेगी समझदारी बरतनी पड़ेगी उसका भी उपदैश करना पड़ेगा उसको भी समझाना पड़ेगा और अगर स्वावलंबन ये इस आपत्ति का संदेश है तो स्वावलंबन में अपना स्वा क्या है उस्व आधारित तंत्र का अवलम्मन हमको करना पड़ेगा कमूर्जा खाने वाला रोजगार मुलक परियावरन को न विगाड़ने वाला ऐसा विचार हमारे ही पास है उसके आधार पर एक युगानुकूल रचना अपने अर्थनीती की अपने विकास नीती की अपने तांत् की हमको करनी पड़ेगी आधुनिक विज्ञान के आधार पर इसमें जो जो अध्यतन साहयक होता है वो लेते हुए परंपरा के आधार पर जो आज सुसंदर्वित है इस संकट के कारण फिर से एक बार हमको याद आ रहा है उन दोनों को मिलाते हुए हमको एक नए विकास के मॉडल का निर्मान करना पड़ेगा हमको करना पड़ेगा यहने कोन करेगा शासन को विचार करना पड़ेगा प्रशासन को विचार करना पड़ेगा लेकिन मात्र इन दोनों के करने से नहीं होता समाज को भी इसमें कुछ करना पड़ता है समाज को स्वकावलंबन करना पड़ेगा यहां की बनी वस्तुए जहां तक संभव है उनी का उप्योग करेंगे यहां जो बनता नहीं बिना उसके जीवन चलता है तो बिना उसके चलाएंगे जीवन के लिए आवश्चक है तो अपने शर्टों पर लेंगे कम से कम उप्योग में चलाएंगे ऐसी बहुत सी बाते अपने नित्य ववार में लानी पड़ेगी अपने अपने व्यक्तिगत और पार्यवार के व्यवार में हम लोगों को स्वदेशी का आचरन करने के लिए स्वदेशी के उत्पादन उपलब्ग करने पड़ेंगे उत्पादन उत्कुरुष्टता के मामले में बिल्कुल उन्नीस न हो ऐसी गुनवत का उत्पन न करनी पड़ेगी उद्योजक निर्माता कारीगर सभी को इसके बारे में सोचना पड़ेगा और समाज को स्वदेशी पर दुढ़ों होना पड़ेगा विदेशों के ऊपर अवलंबन नहीं होना चाहिए ऐसा हमको समर्थ रहना पड़ेगा उसी प्रकार हमने अनुभव किया अब जो बाहर निकल कर नदीयों को वगरे देख सके वो बताते हैं लेकिन हवा का तो हम सब लोग अनुभव कर रहे कि परियावराण बहुत मात्रा में शुद्ध हो गया क्यों शुद्ध हो गया क्यूंकि कुछ क्रियाकलाप बन्द हुए जो परियावरन को दुशित करते थे अब फिर से अपना जीवन नियमित हम शुरू करेंगे तो कौन से ऐसे क्रिया कलाब कम से कम हम कर सकते हैं बिना उसके काम भी चल सकता है इसका विचार हमको करना पड़ेगा पानी का उप्योग ठीक से पानी का समवर्धन संरक्षन व्रुख्षो का समवर्धन संरक्षन और प्लैस्टिक से मुक्ती स्वच्छता का पालन जैविक तरीकों पर बल देकर गवपालन जैविक खेती आधिके आधार पर जीवन चलाने का हमको अभ्यास अपना करना पड़ेगा अभी जो हमारा अभ्यास रासाइनिक खेती आदिका है उसको बदलना पड़ेगा उसके लिए सारे समाज का बनमलाना पड़ेगा शासन की नीती मैं ऐसी बनेगी लेकिन जब तक समाज उस प्रकार चलता नहीं तब तक उसका परिणाम नहीं होता कुटुम्बा में भी हमको और इस प्रकार के सांसकार करने पड़ेंगे बहुत दिलों के बाद जो भागदोर चल रही थी वो बंद हो गई तो अपने घर में रहने का सतत रहने का आनुबह बहुत लोगों को बिला गर को भी अच्छा लगा और हमको भी अच्छा लगा इसके बहुत अच्छे परिणाम होते हैं समवात बढ़ता है समझदारी बढ़ती है सामनस्य बढ़ता है और इसलिए कुटुम्ब में इन सारे बोदों की चर्चा उसके आधार पर व्यवहार कैसा हो ऐसा समवात चलना जैसा अपना कुटुम है वैसे समाझ भी एक कुटुम है समाज कई विचार करने वाले लोगों में समाज का नित्रुत्व करने वाले लोगों में इस प्रकार का चलना चर्चा का चलना संस्कार का नियमितता का प्रभा होना अपने जीवन पर व्यक्तिके तोर सामुई इसकी चिंता हमको करनी पड़ेगी नागरिक अनुशासन के पालन में हम सबको तत्पर होना पड़ेगा जहां जहां उस अनुशासन का पालन लोग कर रहे हैं वहां कोरोना का उपद्रों कम है और जहां इस अनुशासन की आदत नहों होने के कारण गड़बन हो रही वहां कोरोना की चपेट में अभी भी देश का कुछ भूबाग है और इसलिए उस अनुशासन का पालन करना निता ने कहा है कि देशभक्ति का स्वतंत्र देश में रूप तो नागरिक अनुशासन का स्वयम होकर सारे नागरिक पालन करते हैं इतने वो समझदार होते हैं यही है लक्र अम्बेडकर साहब ने भी सम्विदान प्रदत करते समय जो बहुत जोर दिया गया है हमको अपनी इस आदत को और ताजा और धारवाला करना पड़ेगा उसी प्रकार समाज में सद्भाव का वातावरण स्वयोग का वातावरण शांती का वातावरण बरनाना पड़ेगा शासन तो संसकार मूलक शिक्षा नीती जल्दी लाएगा लाना पड़ेगा उनको क्योंकि ये सारे काम शासन की नीति प्रशासन का अध्यान में रखकर समाज को अपना मान कर अमल करने का तरीका और समाज का आचरण से सायोग इन तीनों बातों के एकत्रा आने के बाद ही संबह होता है तो शासन जैसे अपने प्रशासन को समाजोन मुख करेगी राजनीतिक लोग अपने राजनीति को स्वार्थमूलक से हटा कर देश हीतमूलक बनाएंगे शिक्षा जैसे वाली परिवर्तन अपने आप में करेगी वैसे हम सब लोगों का व्यवार भी पड़ेगा भविश्य के लिए भी यह संकट बहुत कुछ बता कर जा रहा है उसका विचार करके हमको अपने जीवन के नए मानक का विचार करते हुए उसको आचरण में लाना पड़ेगा हम सब लोग मिलकर आत्मविश्वास से इस अपने देश और अपने समाज के अपनत्व को मन में रखकर इस देश इंकट से निकाल कर सारे विश्वकी मानवता का नेत्रुत्व करने वाला देश बनाने के लिए आत्मविश्वास पूरुवक प्रयत्नों का परिश्वों का सात्य अपने करतुर्तों में रखकर फिर एक बार हमको सक्री होना पड़ेगा इसकी आवश्चक्ता है हमारी भूमी का विश्व में और अपने दिश्व की यही है कि इस संकट को आउसर बनाकर हम एक नए भारत का उत्था इस सारे संकट को आउसर बनाकर उसमें से करे ऐसी हमारी भूमी का हो इसलिए जो आवश्चक बाते मुझे लगती थी वो मैंने आपके सामने रख दी है आरे स्वेंसियों कैसा सोचते ही है और ऐसा करेंगे ही परंतु संपूर्ण समाज में सभी को ऐसा होने की आवश्चकता है इतनी एक बात को मैं आपके सामने रखता हूँ और अपना यह कुरू नगरता हूँ धन्यवार्ट